सब कुछ एक जैसा होते हुए भी अंतर क्या है, अनबॉक्सिंग से लेकर क्वालिटी, सब चीज़ों का कंपैरिजन करें। सबसे पहले अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं क्या डिब्बे में भी कोई अंतर है। तो ये है वो दो Action Camera जिसके हर चीज़ को हम यहाँ पे कंपेयर करने वाले हैं। सबसे पहले डिब्बों से ही शुरुआत करें।
दिखने में एक जैसे लगते हैं और साइज भी लगभग एक जैसा ही है। तो यहाँ पे एक एक्स्ट्रा चीज़ मिल जाती है आपको हंड्रेड रुपीज़ का कूपन, जिस जो आपको कैशबैक मिलेगा इसके रिव्यू करने की। फिर सिमिलर से हैं, सेम साइज है, ये सब कुछ। मैं एक एक चीज़ अब निकाल के रखता हूँ, इस डिब्बे की इस तरफ और इसकी इस तरफ। सबसे पहले जो दोनों में कॉमन चीज़ें होंगी वो रखेंगे। अब आता है डिफरेंस। देखिए यहाँ पे जो चीज़ें इसके साथ मिली थी वो कंप्लीट हो चुकी हैं। ये डिब्बा मिलता है सारा का सारा। अभी यहाँ पे बहुत सारी चीजें और हैं। सो, ये कुछ बेसिक डिफरेंस हैं जो इसमें आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं, इसमें आपको नहीं मिलते।
ये बॉक्स में आपने कुछ चीज़ें देखी जो इसके साथ आती हैं। अब इन दोनों की क्वालिटी में कितना डिफरेंस रहेगा और कौन सा आपके लिए परफेक्ट हो सकता है, उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अगर बॉडी की बात करें तो बिल्कुल सिमिलर टाइप की बॉडी है दोनों की, कोई डिफरेंस नहीं है। हम एक एक करके देखेंगे। सबसे पहले फ्रंट साइड पे उसी टाइप से सेम स्क्रीन है, यहाँ पे कैमरा के ऊपर सेम टाइप का कैमरा है। अब यहाँ से चलते हैं लेफ्ट साइड में, सेम बटन है और यहाँ पे एक स्पीकर ग्रिल भी आपको दिखाई दे रही होगी इसमें। ऊपर की तरफ देखें तो सेम टाइप के बटन्स यहाँ पे आपको दो नजर आएंगे, बट दोनों का काम एक ही है, कैमरा को स्विच ऑन करने का। बार बार रबिंग या हाथ लगने की वजह से ये यहाँ से रब हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे, बट इसके अंदर यहाँ पे हैं ये खुदे हुए हैं। बैक स्क्रीन देखा जाए तो दोनों की बिल्कुल सिमिलर टाइप की बैक स्क्रीन है, सेम साइज की स्क्रीन है, कोई डिफरेंस नहीं है। नीचे की तरफ देखा जाए तो उसी टाइप से बैटरी का अरेंजमेंट है, सेम टाइप से आप इन दोनों को ओपन कर सकते हैं। यूँ लगता है कि दोनों एक ही कंपनी से बनी हुई चीज़ें हैं, दोनों एक ही मैन्युफैक्चरर में भी होगा। अब चलते हैं इस तरफ, यहाँ पे आके मेजर डिफरेंस देखने को आपको मिलेगा।
दोनों ही में आपको लगभग सिमिलर टाइप के पोर्ट देखने को मिलते हैं। यहाँ पे आप माइक्रो यूएसबी पोर्ट देख सकते हैं, ये माइक्रो एचडीएमआई पोर्ट है और दोनों में कार्ड लगाने के लिए भी माइक्रो एसडी कार्ड की जगह है। बट जो सबसे बड़ा डिफरेंस आता है वो है माइक के लिए एक्स्ट्रा पोर्ट आपको डिजिटेक कैमरा के अंदर मिल जाता है। एक्सटर्नल माइक लगाने के लिए IZI one में आपको माइक्रो यूएसबी पोर्ट को ही यूज़ करना पड़ेगा, या उसके लिए आपको कोई एक्सटर्नल अडेप्टर खरीदने की ज़रूरत पड़ेगी जो चार्जिंग भी साथ के साथ कर दे और माइक का काम भी कर दे। मे बी माइक की क्वालिटी रिड्यूस हो सकती है।
एक्सटर्नल माइक लगाने के लिए डिजिटेक एक बेहतर विकल्प है, क्योंकि 2.5 mm से 3.5 mm ऑडियो कन्वर्टर बहुत ईजिली मिल जाता है और साउंड क्वालिटी के ऊपर भी कोई असर नहीं होता, और इसके साथ एक पोर्ट भी बच जाता है, क्योंकि IZI one के अंदर आपको माइक्रो यूएसबी माइक की ज़रूरत पड़ेगी, जिसके कारण जो चार्जिंग पोर्ट है वो ऑक्यूपाई हो जाता है। अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए video रिकॉर्ड करना चाहते हैं, लॉन्ग राइड पे आप वीडियोज रिकॉर्ड करना चाहते हैं, इन that case आप इसको चार्ज नहीं कर पाएंगे, जबकि इसको आप लगातार चार्ज कर सकते हैं क्योंकि माइक के लिए अलग पोर्ट है और चार्जिंग पोर्ट आपके पास अभी भी अवेलेबल है। ये IZI one को पीछे छोड़ देता है। एंड I think vloggers के लिए ये चीज़ कुछ माउंट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
IZI one का जो कैमरा है उसके लिए आपको एक हाई स्पीड मेमोरी कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी, जबकि आप Digitek कैमरा के अंदर एक नॉर्मल स्पीड का मेमोरी कार्ड भी लगा सकते हैं। आपको कोई अलग से ज़्यादा high speed memory card purchase करने की ज़रूरत नहीं है।
स्विच ऑन करने पर यहाँ पे रियल में एक्शन दिखता है। IZI one तुरंत ऑन हो जाता है, Digitek थोड़ा सा टाइम लेता है।
आपको अंदाज़ा हो जाए, यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा सेटिंग्स मैंने नहीं की हैं, नॉर्मल सेटिंग्स में कर रहा हूँ मैं, और सिर्फ स्टेबलाइजेशन यहाँ पे ऑन है। अलग अलग एंगल से कैसा आप देख सकते हैं, दोनों की फ्रंट स्क्रीन मुझे दिखाई दे रही है। ये वीडियो क्वालिटी आपको यहाँ पे मिलेगी 5K 30 FPS के अंदर। कैसी क्वालिटी है आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। 4K 60 FPS के ऊपर आपको ये वीडियो क्वालिटी यहाँ पे देखने को मिलेगी। स्टेबलाइजेशन ऑन है और स्टेबलाइजेशन के बाद किस तरह की वीडियो क्वालिटी आती है उसका अंदाज़ा आपको हो जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक इमेज स्टेबलाइजेशन को ऑन कर रखा है और ये इस तरह की वीडियो क्वालिटी आपको मिलती है। सेल्फी स्टिक पे मैंने माउंट इसलिए किया कि दोनों ही कैमरा में ये प्रॉब्लम है कि ज़्यादा नज़दीक होने पर ये फोकस अच्छे से नहीं कर पाते, मेंटेन फोकस को नहीं कर पाएंगे, तो उसकी वजह से मैंने इसको अपने सेल्फी स्टिक के ऊपर माउंट किया है और एक लगभग मेरे से लगभग ढाई फीट से तीन फीट की डिस्टेंस के बीच में लगभग मैंने इनको रखा है। ये वीडियो क्वालिटी आपको मिलेगी इन कैमराज से। लो लाइट कंडीशंस हैं, स्टेबलाइजेशन यहाँ पे ऑन कर दिया है, नॉर्मल वीडियो है, वीडियो क्वालिटी कैसी है उसका अंदाज़ा आप लगा सकते हैं, कैसी कलर प्रोडक्शन ये दे रहा है।
लो लाइट कंडीशंस में Digitek कुछ बेटर डिटेल्स दे पा रहा है, जबकि यहाँ पे IZI one में आप देख सकते हैं वो डिटेल्स नहीं है और 5K 30 FPS के ऊपर ये रिकॉर्ड ही नहीं कर पा रहा। हालांकि मैंने यहाँ पे high speed memory card use किया है, फिर भी इसने प्रॉब्लम दिखाई कि कार्ड not supported.
ये आप देखिए कि इसमें मेमोरी कार्ड नॉट सपोर्टेड, जबकि इसके अंदर आप देख सकते हैं रिकॉर्डिंग लगातार चल रही है।
तो इस प्रॉब्लम की वजह से कंपैरिजन नहीं हो पाया 5K 30 FPS के ऊपर लो लाइट कंडीशंस में।
अंधेरे की जो सिचुएशंस हैं उसमें से मैं चल रहा हूँ। नाइट में ये काम कैसा करेगा स्ट्रीट के अंदर भी मैं आपको दिखाऊंगा। पहले एक बार ये टेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको स्ट्रीट व्यू दिखाऊंगा कि गली में चलते हुए ये किस तरह की वीडियो क्वालिटी देगा, कैसे स्टेबलाइजेशन देगा, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं यहाँ पे। और अगर स्ट्रीट व्यू आप लेना चाहें, थोड़ा सा आइडिया मैं आपको दूंगा, तो ये क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी आपको इसके साथ दिखाई देने वाली है।
दोनों ही में इमेज स्टेबलाइजेशन काफ़ी अच्छा है, बट IZI one के अंदर स्टेप वाइब्रेशंस को साफ तौर से महसूस किया जा सकता है।
अब रोड स्टेबलाइजेशन देखते हैं कैसा है इन दोनों कैमराज का। आप उसके लिए अंदाज़ा लगा सकते हैं कार के डैशबोर्ड और सामने की जो पिक्चर आपको दिखाई देती है उससे। आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत अच्छे से स्टेबलाइज कर रहे हैं दोनों कैमराज, काफ़ी अच्छा स्टेबलाइजेशन है। बड़े-बड़े गड्ढों में भी काफ़ी अच्छे से स्टेबलाइज कर लेते हैं। बट यहाँ पे कुछ वाइब्रेशंस की जहाँ पे बात करें, जब छोटे वाइब्रेशंस आपको तो इन दैट केस थोड़ा सा यहाँ पे स्ट्रगल करते हैं, बट काफ़ी अच्छा स्टेबलाइजेशन दोनों ही कैमराज से यहाँ पे देखने को मिलता है। स्लो मोशन फुटेज आप 4 टाइम्स स्लो ले पाएंगे 1080p के ऊपर। एक्सेप्टेबल क्वालिटी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और उससे ज़्यादा स्लो करना हो तो 720 रिजोल्यूशन के ऊपर आप 8 टाइम्स स्लो कर पाएंगे फुटेज को, बट क्वालिटी एक्सेप्टेबल नहीं है। प्रेजेंट टाइम में 1080p काफ़ी यूज़ हो रहा है। और 4K की बात करें तो यहाँ पे 4K के अंदर डायरेक्ट स्लो मोशन का ऑप्शन तो नहीं मिलता, पर आप इसको अचीव कर सकते हैं 60 फ्रेम पर सेकंड के ऊपर रिकॉर्डिंग करके।
इन दोनों की वीडियो क्वालिटी में इतना ज़्यादा अंतर नहीं है। IZI one के अंदर कलर बूस्टेड नज़र आते हैं तो डिजिटेक का लो लाइट एक्सपोजर कुछ ठीक है। स्टेबलाइजेशन दोनों का ही एक जैसा है। IZI one के साथ कुछ माउंट्स एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, 200 से 500 रुपये के आसपास उनको अलग से भी खरीदा जा सकता है अगर उनकी ज़रूरत हो तो। जूम का ऑप्शन IZI one में रिकॉर्डिंग से पहले मिलता है, जबकि डिजिटेक में रिकॉर्डिंग के दौरान भी आप जूम कर सकते हैं। हालांकि जूम की क्वालिटी दोनों ही में बहुत ख़राब हो जाती है, फिर भी डिजिटेक में ये एक बेहतर विकल्प है। अब अंतर नहीं, एक डिसीजन के बारे में बात करते हैं जो आपको लेना है। सीधी बात, अगर आपको एक अच्छा Action Camera चाहिए तो कोशिश कीजिए अपना बजट बढ़ाने की, अच्छी वीडियो क्वालिटी पाने के लिए। बहुत सारी जगहों पर प्रचार प्रसार किया जाता है, बातें बताई जाती हैं और बहुत सारे लोग सोचते हैं कि जब बजट होगा तब अपग्रेड कर लेंगे। ये आपके लिए नुकसानदायक ही रहेगा। एक पुरानी कहावत है, एक बेटा अपने बाप से कहता है कि लाख टके का हाथी 100 टके में मिल रहा है, ले लें। बाप कहता है जब हाथी रखने की ताकत होगी तो 100 टके का लाख टके में ही खरीद लेंगे। बात आप समझ गए होंगे, क्योंकि 10-12 हज़ार रुपये आज आप इनके ऊपर खर्च करते हैं और कुछ टाइम बाद आप दूसरा कैमरा परचेज करेंगे तो ये अमाउंट भी उसमें जुड़ेगा और वो आपके लिए बहुत महंगा पड़ेगा। तो ख़रीदने से पहले ये ज़रूर सोच लें कि क्या आपको इसकी ज़रूरत है या कुछ इंतज़ार के बाद हाथी ही खरीद लोगे। नीचे कमेंट्स में भी ज़रूर लिखना, क्योंकि डिफरेंस हमें इन दोनों में ही करना था। इन्हीं में से एक कैमरा चूज करना है कि कौन सा बेहतर होगा। एक बेस्ट सेलर है, एक हॉट न्यू रिलीज है, तो इन दोनों में
हॉट न्यू रिलीज बेहतर विकल्प देता है। बेस्ट सेलर में आपको बूस्टेड कलर्स मिलते हैं और बहुत सारे माउंट्स, बट व्लॉगर के लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो यहाँ पे आपको मिल जाती हैं, और उन सब के साथ कुछ बेहतर बैटरी लाइफ भी। जितने टेस्ट इन कैमराज के साथ किए वो सारे वीडियोज़ आपने देखे, उनके ओरिजिनल वीडियोज़ के लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उनको डाउनलोड करके ओरिजिनल वीडियोज़ को देख सकते हैं और उस बेस पे डिजिटेक एक बेहतर विकल्प आपके लिए होता है, क्योंकि यहाँ पे बूस्टेड कलर्स आपको मिलते हैं, इसके कलर्स को भी आप थोड़ी सी एडिटिंग करके अच्छे बना सकते हैं, बट यहाँ पे आप वो फीचर्स नहीं लेके आ सकते जो इसमें दी हुई है। और जो सबसे बड़ी है वो है एक्सटर्नल माइक लगाने के लिए एक अलग से ऑडियो जैक, जो माइक कंपेटेबिलिटी के साथ साथ लंबे टाइम तक वीडियो रिकॉर्डिंग करने की ऑप्शन भी आपको देता है। आपको बहुत सारे वीडियोज़ मिल जाएंगे budget action cameras के बारे में, जो आपको उनकी फीचर्स बताते हैं, क्वालिटी बताते हैं, मे बी पेड रिव्यूज़ कुछ हो सकते हैं। बट मैं आपको यहाँ पे फिर से कहूँगा, budget action camera अगर आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो ख़रीदिए, अदरवाइज़ कोशिश कीजिए एक अच्छा Action Camera ही लेने की, क्योंकि budget action cameras आपको वो क्वालिटी नहीं दे पाएंगे। जो मुझे लगा वो मैंने आपको बताया। आप क्या सोचते हैं हमेशा की तरह नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखिए। वेट करेंगे या budget action camera के अंदर ही जाने की कोशिश करेंगे। लिंक इन सब के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं और अगर ख़रीद रहे हैं तो नीचे दिए गए लिंक से ही खरीदें। तो this was all about for the day. मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you very much.